नमस्कार आप सभी लोगों को सहा गयते हैं प्राक्समा रभी पे आज आपको हम बताएंगे एप्लिकेशन कौन-कौन सी है जियो एस टीबी में पहले से कौन सी इस्टाल एस सिस्टेम एप कौन सी है डाझलोड एप्स सबसे पहले देख लेते हैं डाझलोड एप्स कौन-कौन सी है कितनी ऐस टोरेज ना रहा है देखिए डांडोड एप्स में जो है देखिए Discovery Plus, Hotstar, Jio Cinema, Jio Games, Jio News, Jio Photos, Jio Swan, Jio Sphere, Jio TV Plus, My Jio Application, My Music, Prime Video, Sony Live, Sony Sunnext, YouTube G5, ये को जो है Downloaded App है, और आप application को Uninstall भी कर सकते हैं, तो देखें यहाँ पे Jio Sphere मैं खोला हूँ, इसमें दिखाया जा रहा है, Clear Data कर सकते हैं, और आपको मैं दिखाता हूँ, Disney Hotstar, Jio Cinema, Jio Cinema में गया, Clear Data आप कर सकते हैं यहाँ पे भी, क्योंकि मैं Jio Cinema ज्यादा इस्तेमाल करता हूँ, Disney Hotstar भी मैं इस्तेमाल करता हूँ, तो उसको भी आप कर सकते हैं, जिसके Hotstar मैं इस्तेमाल ज्यादा कर रहा हूँ, तो 340 MB का उसमें जो है, Catch पाइल आ चुकी है, एक तरह से history रहती है यह, जिसको आप clear कर सकते हैं, और देखिए, system map में देखिए, billing service, BT, game server, Jio remote, Jio care, Jio cast, dial server, Jio HTP, इस समें मेरा Jio calling नहीं चल रहा है कि आप कर चल रहा है कि नहीं, आप मुझे comment box बताईएगा, यह system की application है, इसमें कोई भी चल चल रहा ना करिएगा, इसको as it is इसी तरह से रहने दिजिएगा, देखिए, Netflix क्यों है, system की application में है, यानि कि Jio का netflix से कोई tie up है, यहाँ पर आप अनिस्टॉल भी कर सकते हैं, कौन कौन सी application को आप अनिस्टॉल कर सकते हैं, यहाँ पर आपके सामने है, discovery, hot star, Jio Cinema, Jio Games, Jio News, Jio Photos, Jio Swan, Jio Sphere, Jio TV Plus, My Jio, My Music, Prime Video, Sony Live, YouTube, G5,